नरेंद्र मोदी के बाद बन सकते हैं ये देश के प्रधानमंत्री, कई चौंकाने वाले नाम है शामिल। नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस समय देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, जो कि भारतीय जनता पार्टी के सर्वश्रेष्ठ नेता हैं। लेकिन आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी का सबसे अच्छा नेतृत्व कौन सा नेता कर सकता है और प्रधानमंत्री पद का दावेदार कौन हो सकता है, तो आज हम इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं उन नेताओं के बारे में। नंबर एक, अमित शाह। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी में भारत अमित शाह का एक ऐसा नाम है जिसने भारतीय जनता पार्टी को पूरी तरह से चुनाव लड़ने और जीतने में सक्षम बनाया। उन्हें में उन्हें भारतीय जनता पार्टी का चाणक्य कहा जाता है। अभी हाल ही में अमित शाह ने भाजपा भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया। जे पी नड्डा को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया है। लेकिन देखने वाली बात यह है कि आने वाले समय भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रधानमंत्री पद के दावेदार श्री अमित शाह जी हो सकते हैं। नंबर दो, राजनाथ सिंह। भारतीय जनता पार्टी में राजनाथ सिंह की एक बहुत बड़ा नाम है, जो कि मौजूदा समय में भारतीय जनता पार्टी की सरकार में देश के डिफेंस मिनिस्टर हैं। राजनाथ सिंह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, इसलिए उनको भी पार्टी प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में उतार सकती है। नंबर तीन, योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश के मौजूदा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपनी भगवाधारी पहचान के लिए देश भर में मशहूर हैं। आने वाले समय में वह भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार हो सकते हैं। नंबर चार, स्मृति ईरानी। अमेठी की मौजूदा सांसद और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को लोग काफी पसंद करते हैं। आने वाले समय में उनको भी भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में मैदान में उतार सकती है। स्मृति ईरानी एक साफ छवि वाली नेता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी तो कमेंट करके बताएं, लाइक और शेयर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद।